Hello friends, welcome back to my YouTube channel legal and social awareness. मैं KarimAhmad Siddiqui Advocate. दोस्तों, जुडिशियल प्रोसीडिंग में विटनेसेस का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है। वो चाहे किसी भी तरीके की जुडिशियल प्रोसीडिंग हो, सिविल केसेस हों, क्रिमिनल केसेस हों, रेवेन्यू के मामले हों या उपभोक्ता कंज्यूमर फोरम के केसेस हों, कहीं पर भी जब कोई न्यायिक कार्यवाही होती है, मुकदमे चलते हैं, तो मुकदमों के चलने के दौरान जो गवाहियां गुजारी जाती हैं, जो गवाह को पेश किए जाते हैं, वो जो स्टेज होती है मुकदमों की, वो बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। हम सभी जानते हैं कि केस का जो फैसला होता है वो गवाहों और सबूतों की रोशनी में होता है। कुछ ऐसी कॉमन मिस्टेक हैं जो न्यायालय में गवाहियों को पेश करते समय अक्सर लोगों के द्वारा की जाती हैं। मैं तो यूं कहूंगा कि एडवोकेट्स के द्वारा भी विटनेसेस को जब न्यायालय में पेश किया जाता है तो उससे पहले जिन सावधानियों को बरतना चाहिए, 90% लोग उन सावधानियों को नहीं बरतते हैं। आज के इस एपिसोड में मैं इसी के संबंध में बातचीत करने जा रहा हूं कि वो कौन सी कॉमन मिस्टेक हैं और वो कौन सी सावधानियां हैं जिनको गवाहों को पेश करने से पहले हमें रखना चाहिए और उन मिस्टेक्स को नहीं करना चाहिए। क्योंकि किसी भी केस के, किसी भी मुकदमे का जो फैसला होता है वो गवाहों की गवाही पर ही निर्भर करता है। तो दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। अगर आप जूनियर एडवोकेट हैं, आपने अभी प्रैक्टिस की है, तो ये जानकारी आपके बहुत काम आएगी। अगर आपका न्यायालय में किसी भी तरीके का कोई मुकदमा चल रहा है तब भी ये जानकारी आपको निश्चित रूप से बहुत काम आएगी। इसलिए जुड़े रहें आखिरी तक, देखते हैं कि इस संबंध में क्या कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है। साथियों, उससे पहले कि मैं कुछ उन कॉमन मिस्टेक्स और कुछ सावधानियों के बारे में बातचीत करूं, मैं आपको बता दूं कि न्यायालयों में जो गवाहों को पेश करने का जो क्रम होता है, हालांकि मैंने विटनेसेस पे एक वीडियो बनाया था, मैं उसका लिंक आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डिटेल में उसको देख सकते हैं। मैं यहां पर ब्रीफ कर दूं कि क्रिमिनल केसेस के दौरान, क्रिमिनल केसेस की सुनवाई के दौरान जब चार्ज बन जाता है अभियुक्त के खिलाफ, तो फिर केस एविडेंस पे फिक्स हो जाता है और पहले प्रोसिक्यूशन के विटनेसेस, जो अभियोजन पक्ष होता है, उनकी गवाहियां पेश होती हैं। इसके बाद फिर डिफेंस की गवाहियां पेश होती हैं। और गवाहों का जो एग्जामिनेशन का जो क्रम होता है, पहले गवाह की मुख्य परीक्षा कोर्ट में होती है, यानी चीफ एग्जामिनेशन रिकॉर्ड किया जाता है। इसके बाद जो अपोजिट पार्टी का काउंसिल होता है फिर उससे क्रॉस एग्जामिनेशन करता है। तो इस तरीके से गवाहियां कोर्ट में होती हैं।
अब वो कुछ कॉमन बातें जिनको कि हमें ध्यान रखना चाहिए। अक्सर लोग करते क्या हैं कि किसी भी केस में अगर कोई गवाह है, न्यायालय के द्वारा गवाह को सम्मन भेजा गया, इसके बाद गवाह कोर्ट में आता है, जो सरकारी वकील कोर्ट में होते हैं, प्रोसिक्यूशन ऑफिसर जो होते हैं, चाहे वो एपीओ हो या सेशन कोर्ट में एडीजीसी वगैरह हो, वो गवाह से थोड़ा बहुत सवाल करते हैं और इसके बाद न्यायालय में उसको पेश कर देते हैं, उसका बयान करा देते हैं। फिर दूसरा काउंसिल आता है और उससे क्रॉस एग्जामिनेशन करता है। गवाह को नहीं मालूम होता। क्रॉस एग्जामिनेशन डिफेंस काउंसिल और अपोजिट पार्टी के काउंसिल के द्वारा जो किया जाता है, वो इस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं कि गवाह को ये पता ही नहीं चलेगा कि उसने जो आंसर दिया उस आंसर का असर क्या पड़ेगा। गवाह को तो ये लगेगा कि मैंने बहुत बेहतरीन आंसर दिया है, लेकिन उसके उस बेहतरीन आंसर में भी जो डिफेंस काउंसिल और अपोजिट पार्टी, पार्टी के काउंसिल होते हैं वो अपनी बात निकाल लेते हैं। इसलिए जो सबसे अहम बात होती है कि न्यायालय में गवाह को पेश करने से पहले अगर आप अधिवक्ता हैं तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है, और अगर आप एक वादकारी हैं, आपका केस चल रहा है, तो भी आप अपने एडवोकेट्स के पास जाएं और उससे चीफ एग्जामिनेशन के साथ-साथ क्रॉस एग्जामिनेशन की प्रैक्टिस करें। हाँ दोस्तों, अपने एडवोकेट से कहें कि इस मामले में कौन-कौन से सवाल हैं, रिलेवेंट क्वेश्चंस हैं जो दूसरी पार्टी की तरफ से पूछे जा सकते हैं। यह जरूरी नहीं है कि वही सवाल पूछे जाएं जो सवाल एडवोकेट्स के द्वारा उसको बताए जाएं, लेकिन बहुत हद तक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। तो इस तरीके से विटनेसेस की ट्रेनिंग देनी चाहिए। गवाह को चीफ एग्जामिनेशन के बाद क्रॉस में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कैसे गवाह को कंफ्यूज किया जाता है, कैसे मिसलीड किया जाता है, इन सारी बातों की ट्रेनिंग देना चाहिए क्वेश्चन सवालों को पूछ करके। अपोजिट पार्टी के एडवोकेट्स के द्वारा किस कैसे कैसे सवाल पूछे जा सकते हैं, एक डेमो प्रेजेंटेशन एडवोकेट के द्वारा अपने क्लाइंट को दिया जा सकता है। तो ये एक महत्वपूर्ण बात है कि पहले तो पूरा केस उस Witness को याद होना चाहिए और इसके बाद जिरह में उसको किस तरीके से जवाब देना है, इन चीज़ों को भी एक पूरी ट्रेनिंग देना चाहिए, उसके दिमाग ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। दूसरी जो एक और अहम बात होती है, एक टिप्स है साथियों, कि अक्सर क्या होता है कि जो अपोजिट पार्टी के काउंसिल होते हैं वो Witness को हिप्नोटाइज करने की कोशिश करते हैं। वकालत के लैंग्वेज में कहा जाता है कि गवाह को ऐसी स्टेज में ले आओ जहां पे उसका अटेंशन ड्रा हो जाए, और जब अटेंशन ड्रा हो जाता है तो वो तमाम सवाल जिनके जवाब उसको हाँ में नहीं देना चाहिए वो हाँ कह जाता है। इस तरीके से एक स्टेज लाके उसका माइंड को रीड करके ऐसी स्टेज पे पहुंचा दिया जाता है। तो Witness को इस बात की भी ट्रेनिंग देनी चाहिए कि सवालों के जवाब, जिरह के दौरान सवालों के जवाब देते समय उसको अपने अपोजिट पार्टी के एडवोकेट की तरफ बिल्कुल नहीं देखना है, उसकी आंखों में तो बिल्कुल देखना ही नहीं है। सामने जो कोर्ट का रीडर होता है, जो, अ, सवाल जवाब लिखता है, क्रॉस एग्जामिनेशन को लिखता है, या अधिकारी प्र-, प्रिसाइडिंग ऑफिसर के द्वारा क्रॉस एग्जामिनेशन को लिखा जा रहा है, तो उसकी तरफ देख के जवाब देना चाहिए। जो काउंसिल आपसे सवाल पूछ रहा है, आप सिर्फ कानों से उसके सवाल को सुनें और तुरंत तो जवाब बिल्कुल ना दें। कम से कम 5 सेकेंड 10 सेकेंड उस सवाल का मकसद समझें कि वो पूछना क्या चाहते हैं, वो इस सवाल के जरिए किस तरीके का आंसर चाहते हैं, और जो हमारा केस है, जो हमने एफआईआर दर्ज कराई, जो हमने कंप्लेंट को केस, कोर्ट में फाइल की, जो हमारा केस है उसके अनुसार किस तरीके का जवाब हमें देना चाहिए। इन बातों की समझ गवाह को कराना जरूरी है। तुरंत जवाब ना दें, कुछ सेकंड रुक करके जवाब दें साथियों। और दोस्तों, इसी के साथ साथ एक और जो अहम बात है कि कभी-कभी होता क्या है कि अपोजिट पार्टी के काउंसिल गवाह को इरिटेट करते हैं, गवाह को एक्साइटेड करते हैं, जिससे कि वो, वो तमाम बातें कह जाए जो उसको नहीं कहना चाहिए। तो ये भी ट्रेनिंग गवाह को देना जरूरी है कि गवाह को बहुत ही काम डाउन होके, कूल माइंड होके जवाब देना है। इरिटेट नहीं होना, एग्रेसिव नहीं होना, एक्साइटेड नहीं होना, कूल माइंड के साथ बात सुननी है और जवाब देना है। ये समझना है कि ये मेरा एक एग्जामिनेशन का टास्क है जो मुझे अपने केस को जीतने के लिए देना जरूरी है। और दोस्तों, अगर आपके केस में कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस हो सकता है और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस Witness इन्वेस्टिगेशन के दौरान आईओ महोदय ने केस डायरी का हिस्सा नहीं बनाया, तो आप कोर्ट में गवाह को पेश करते समय उस डॉक्यूमेंट्री एविडेंस को भी कोर्ट में दाखिल कर दें और उसके बारे में उस गवाह से कहलाएं। अगर उसके सिग्नेचर हैं, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, उसमें एग्जिबिट पड़ सकता है तो एग्जिबिट भी डलवाएं। कभी-कभी कोर्ट मना कर सकती है कि आप यह डॉक्यूमेंट नहीं दाखिल कर सकते हैं, लेकिन तमाम लॉ है कि कोई भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट अगर केस डायरी में नहीं भी लगाया गया तो भी गवाह के स्टेटमेंट रिकॉर्ड करते समय कोर्ट में उसको दाखिल किया जा सकता है। यह बात गवाही देते समय बहुत ज़रूरी होती है और एग्जामिनेशन के समय गवाह को ट्रेंड करना और इस तरीके से ट्रेंड करना कि इन इन पॉइंट्स, इन इन बातों को लेकर के वो सावधान रहे, बहुत ज़रूरी होता है। यह थी कुछ दो चार कॉमन बातें जो गवाहियों को अदालत में पेश करते समय ध्यान में रखना ज़रूरी होती हैं। साथियों, मैं समझता हूं कि ये जानकारियां आपको ज़रूर काम आएंगी, आपको अच्छी लगी होंगी। जानकारी कैसे लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। आज के इस एपिसोड में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में कानून की कुछ अन्य जानकारियों के साथ। तब तक कानून के विभिन्न तरीके की जानकारियों के लिए देखते रहें legal and social awareness.